आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। कौन है Alexander Dugin? बहुत ही prominent backer है ये व्लादिमीर पुतिन के, और उनकी बेटी कार बॉम्ब blast में मार दी गई है। 60 साल के जो दुगिन है वो एक बहुत ही इन्फ्लुएंशियल राइटर है, पॉलिटिकल फिलोसोफर है, एनालिस्ट है। कल ही मैंने आपको बताया था कि रशिया Ukraine में आखिरकार चल क्या रहा है। I hope आपने देखा होगा युद्ध में कौन जीत रहा है कौन नहीं। लेकिन अब आप UPSC जीत सकते हैं क्योंकि NCERT हिस्ट्री ओल्ड और न्यू NCERT दोनों ही अपडेट हो रही है, तो फटाक से Courses को अवेल करें। कौन है ये? बेसिकली बेटी जो रशियन नेशनलिस्ट आइडियोलॉग और पावरफुल प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के एलाई Alexander Dugin की बेटी को एक कार बॉम्ब blast में मार दिया गया है। मॉस्को में यह हादसा हुआ। 29 साल की थी ये और बहुत ही एक अनफॉर्चुनेट घटना है। It was an SUV, SUV जिसमें blast हुआ। रशियन मीडिया रिपोर्ट्स के हिसाब से जो व्हीकल है वो उनके पिताजी का था और आखिरी मिनट पे इनके पिताजी ने डिसाइड किया कि हम कोई दूसरी कार में ट्रैवल करेंगे, यानी कि बहुत डेंजरस है। Alexander Dugin को मारने की कोशिश थी, लेकिन यहाँ पे आखिरी वक्त में उन्होंने कार बदल दी और इनकी बेटी मर गई। तो दुगिन जो है वो एक कल्चरल फेस्टिवल से वापस आ रहे थे जो अपने पिताजी के साथ वो अटेंड करने गई थी। और अगर एसोसिएटेड प्रेस की माने तो डेनिस पुशिलिन जो कि प्रेसिडेंट हैं सेपरेटिस्ट डोनेस्क पीपल्स रिपब्लिक के, आ, मतलब डेनिस पुशिलिन, तो उनका मानना है कि जो फोकस है रशिया जो लड़ रहा है Ukraine में, उन्होंने इस अटैक को ब्लेम किया है कि जो Ukraine रिजीम के टेररिस्ट हैं उन्होंने ही Alexander Dugin को माना है, यानी कि Ukraine के टेररिस्ट ने Alexander Dugin को माना है। और आपको बता दूं कि इनको पुतिन्स का दिमाग भी बोला जाता था। 60 साल के जो दुगिन है वो एक इन्फ्लुएंशियल राइटर, पॉलिटिकल फिलोसोफर थे, एनालिस्ट थे, जो अपने इंटेलेक्चुअल के लिए जाने जाते थे। व्लादिमीर पुतिन पे इनका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस था और मॉस्को में ही पैदा हुए, 30 किताबों से ज्यादा लिखी है, ठीक है। और इनको पुतिन्स ब्रेन भी कहा जाता था कि पुतिन का दिमाग ही है, ठीक है। नाइनटीन नाइंटीज़ में ये प्रोमिनेंस में है और फॉर्मर चीफ एडिटर थे ये सागार्ड टीवी, जो कि पुतिन, मतलब आपको पता है कि जो ये सारी अथॉरिटेरियन स्टेट्स होती है इसमें मीडिया स्टेट कंट्रोल करती है, तो पुतिन का ही नेटवर्क था। रशियन ऑर्थोडॉक्स चर्च के भी काफी ज्यादा करीबी है ये, ठीक है। पॉलिटिकल व्यूज की बात करें तो इनकी करंट पॉलिटिकल आइडियोलॉजी यही था कि भाई कुछ भी है रशिया को आगे लेके जाना है। Ultra nationalist, anti west views इनको माना जाता है कि रशिया को बहुत ज्यादा एग्रेसिव होना चाहिए और उसको एक्सपैंड करना चाहिए। ऐसा बोला जाता है कि जो रशिया ने Ukraine पर अटैक किया उसके पीछे भी दुगिन का दिमाग था और ये रशिया के यूनिफिकेशन की बात करते थे। 1991 का जो मैनिफेस्टो है, जो great war of the continents, उन्होंने रशिया के विजन के बारे में बताया था, समझ रहे हो। 1997 work the foundation of geopolitics, geopolitics future of Russia, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फ्लुएंशियल वर्क Alexander Dugin का माना जाता है पोस्ट कम्युनिस्ट पीरियड में। और उनका मेन आर्ग्यूमेंट यही था कि यार देखो, अमेरिका और नेटो जो है वो रशिया को रोक रहा है और रशिया को बर्बाद कर रहा है। तो प्लान सिंपल है, सबसे पहले सोवियत यूनियन साथ में आए और उसके बाद डिप्लोमेसी यूज करके जापान, ईरान, जर्मनी के साथ पार्टनरशिप करे और अमेरिका और बाकी जो एटलांटिसिस्ट जो वेस्ट है उसको बाहर फेंक दे। मतलब एक तरीके से जो वर्ल्ड वॉर टू में हुआ था। यूक्रेन वॉर में अगर बात करें तो दुगीन, जैसा कि मैंने बताया, पुतिन के बैक कर रहे हैं और इन्होंने अमेरिका को भी टारगेट, जो सैंक्शंस अमेरिका ने लगाए तो उसको भी बहुत जबरदस्त टारगेट किया। और जैसा कि मैंने बताया कि रशिया में इनकी बड़ी इज्जत है, बहुत ज्यादा इज्जत है। और ये जो नया रशिया है, नोवो रशिया जिसको बोला जाता है, उसी के, उसी आइडिया के ये काफी समर्थक है, क्योंकि 1991 में जो सोवियत बिखर गया था उसको वापस लेके आना है। और पुतिन की जो यूक्रेन स्ट्रैटेजी है उसके आइडियोलॉजिकल ऑथर यही माने जाते हैं, ठीक है। और ये हमेशा मानते हैं कि जो आजाद यूक्रेन है वो हमेशा एक खतरा रहेगा पूरे यूरेशिया के लिए, हमारे लिए। तो इसीलिए टोटल मिलिट्री और पॉलिटिकल कंट्रोल चाहिए ब्लैक सी का, इसके अलावा कोई भी चारा नहीं है, समझ रहे हो। तो ये था, तो इनकी बेटी मारी गई है, टारगेट तो ये थे लेकिन जो निशाना था वो इनकी बेटी थी। ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। NCERT हिस्ट्री कोर्स को हमारे जरूर अवेल करें। Thank you so much.